गुद मॉर्निंग बचो पिछले क्लास में हमने सिखा था एक से बीस तक अक्षरों में गिनती लिखना सिखा था अभी हम सीखेंगे 21 से 40 तक अक्षरों में गिनती लिखना हम सीखेंगे चले अभी मैं लिखती हूँ उसी तरीके से आपको भी लिखना है ठीक है पिक किस, पाइस, ताइस, शोबस, पाइस, चुबस, सताइस, अचाइस, पाइस, फिक किस, 3 यह हो गए अंक में 1 से 30 तक जलती लिखना है अभी हम अक्षरों में लिखना है किया अक्षरों में क्यों रिखा जाता है जीसे कि हमने 1 से 20 तक लिखाना वसी तरीके से अभी इकैस लिखना है टीकेस एकिस एकिस बायस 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 बा के इस चो बस चो बस के अजड़ के अजड़ के अजड़ के इस बस्टार के इस चालेश्ट लिए्ट अचिस चपिस सताइस सताइस एक है? अठाइस या याँ अठाइस उनन तीस तीस आवे यहाँ पे लिखेंगे याँ यहाँ पे लिखेंगे यहाँ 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 28 41 40 एह हो गए 40 तर ठीक है 31 25 25 25 26 26 27 28 29 29 29 30 30 30 30 30 31 31 32 31 अर्थीस अर्थीस अंचालीस यहां तक हमने अभी आक्षरों में लिखा है तो अभी हमें क्या करना है हमने आक्षरों में लिखा है तो हमें पढ़ने के लिए आना है तो इसलिए मैं आपको एक बात पढ़ कर दिखाऊ 21 से लेकर 40 तक हमने लिखा है हिंदी में हां 21 से लेकर 40 तक लिखा है तो हमें इसे पढ़ना है अभी 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ठीस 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 हो गया है इसके बाद 31 32 33 34 35 36 37 38 49 40 ऐसे आपको पढ़ने के लिए 1 से 40 तक आना है और आना है मतलब आपको वो देग भी लिखने के लिए आना है और बिना देख कर भी लिखने के लिए आना है होमोर आपका क्या रहेगा एक से चालिस तक आपको बिना देखके बोलने के लिए आना है जैसे कि मैं अभी दोहरा हूँगी उसी तरीके से आपको अपने मुमी या पपके सामने आपको बोल के लिखाना है ठीक है तो एक दो तीन चार पांच चर साथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंदह सोलह सत्रह अठारह उन्निस डीस 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 26, 27, 28, 29, 40 ऐसे आपको पढ़ने के लिए और बिना देखके लिखने के लिए भी आपको आदा है और अगले क्लास में हम पढ़ेंगे 41 से लेकर, 51 से लेकर तिल 50 तरह 41 से लेकर 50 तक हम पढ़ेंगे ठीक है उतना ही काफिया आपके लिए भी फिलहार एक से पचास तक हमने सीखेंगे ठीक है तब तक के लिए तिल दें टेक केर बाबाई